Hi everyone, I hope you are very well. So my dear students, आज के इस क्लास में प्यारे बच्चों, आज के इस spoken class में हम लोग सीखेंगे ग्रीटिंग इन इंग्लिश। जी हाँ प्यारे बच्चों, अंग्रेजी में हम लोग अभिवादन कैसे करते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, जैसे हिंदी में, इंग्लिश में, है ना, उर्दू में, है ना, इंग्लिश में तो हम सीखेंगे ही, हिंदी में अभिवादन होते हैं, उर्दू में अभिवादन होते हैं, तो उसी तरह से प्यारे बच्चों आज हम लोग ग्रीटिंग सीखेंगे किसमें, इंग्लिश में प्यारे बच्चों। ठीक है, तो चलिए प्यारे बच्चों आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि इस चैनल पे आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों। ओके, तो चलते हैं प्यारे बच्चों, हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक एक चीजों को समझते हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले चीज देखिए, जैसे कि मान के चलिए कि किस टाइम आप ग्रीटिंग कर रहे हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, सबका क्या होता है, टाइमिंग होता है, तो अलग अलग टाइमिंग के लिए अलग अलग अंग्रेजी में है ना समय के अनुसार ग्रीटिंग होता है, अभिवादन होता है समय के अनुसार। ठीक है, तो यदि मान के चलिए आप सपोज मान लीजिए कि आप मॉर्निंग में क्या कर रहे हैं, मॉर्निंग में ग्रीटिंग कर रहे हैं, मॉर्निंग में ग्रीटिंग कर रहे हैं, तो आप क्या बोलिएगा, गुड मॉर्निंग। ठीक है, और इवनिंग में ग्रीटिंग कर रहे हैं तो क्या बोलिएगा प्यारे बच्चों, गुड इवनिंग। और दोपहर में कर रहे हैं तो गुड आफ्टरनून का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, जैसे गुड मॉर्निंग ग्रैंड पा। ठीक है, अब मान के लिए दादाजी है, कोई भी है, तो उनको हम इस तरह से बोल सकते हैं। दूसरा सेंटेंस है, हम अपने पिताजी को नमस्ते कर रहे हैं तो गुड मॉर्निंग डैड, है ना, गुड मॉर्निंग डैड। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, ग्रीटिंग कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं होती है, वो सोचते हैं गुड मॉर्निंग तो ऐसे हमको मॉर्निंग में मिला है बोल दिए, नहीं, गुड मॉर्निंग that means वो आपको क्या कर रहे हैं प्यारे बच्चों, नमस्ते कर रहे हैं। यदि कोई आपसे गुड मॉर्निंग बोल रहे हैं तो इसका मतलब हुआ कि वो आपको नमस्ते कह रहा है। क्या कह रहा है, नमस्ते कह रहा है, है ना। तो गुड मॉर्निंग सर, हम यदि आपको मिल जाए मॉर्निंग में तो आप हमें कह सकते हैं गुड मॉर्निंग सर। प्यारे बच्चों नेक्स्ट है दोपहर 12 बजे से शाम 5 बजे तक। वो तो था मॉर्निंग में 5 बजे से, यहां याद रखिएगा प्यारे बच्चों मॉर्निंग 5 से है ना कितने, दिन के 12 बजे तक, दिन के है ना, दिन के क्या 12 है ना, दिन के, हाँ मॉर्निंग 5 से 12 तक है ना, दिन में 5 से 12 तक प्यारे बच्चों क्या दिन में। ठीक है प्यारे बच्चों, दिन की बात कर रहा है, मॉर्निंग की बात हो रही है। ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं हम लोग 12 बजे से, यानी दोपहर 12 बजे से शाम 5 बजे तक। तो दोपहर 12 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक हम लोग प्यारे बच्चों किससे बोलेंगे, कैसे ग्रीटिंग देंगे, तो आफ्टरनून इस्तेमाल करेंगे 12 AM से है ना 5 PM तक। प्यारे बच्चों हम लोग क्या बोलेंगे, गुड आफ्टरनून बोलेंगे। वैसे वैसे बाय the way यदि आप किसी से फर्स्ट मीटिंग कर रहे हैं तो प्यारे बच्चों आप गुड मॉर्निंग बोल के भी काम चला सकते हैं। ओके, चलिए, जैसे नमस्ते दादाजी, तो ठीक है, तो उस टाइम यदि हम बोलेंगे तो क्या बोलेंगे प्यारे बच्चों, गुड आफ्टरनून बोलेंगे। क्या बोलेंगे? गुड आफ्टरनून। किसका इस्तेमाल करेंगे? गुड आफ्टरनून ग्रैंड माँ, ठीक है, दादाजी या ग्रैंड, हाँ ग्रैंड पा होगा, ठीक है प्यारे बच्चों। आगे है गुड आफ्टरनून क्या मम्मी, ठीक है, यहाँ पे दादी जी है तो हो जाएगा गुड आफ्टर, है ना, गुड आफ्टरनून ग्रैंड माँ, ठीक है। आगे है नमस्ते बेटी, ठीक है, तो गुड आफ्टरनून डियर, ठीक है, बेटी को यहाँ पे डॉटर नहीं कहेंगे, क्या बोलेंगे प्यारे बच्चों, डियर कह के संबोधित करेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट सेंटेंस आप लोग के सामने, शाम पांच बजे के बाद, जी हाँ, शाम पांच पीएम के बाद हम लोग को किस तरह से बोलना है प्यारे बच्चों। आगे बढ़ने से पहले प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं कि yodha Academy पे प्यारे बच्चों इंग्लिश का रफ्तार बैच चल रहा है, तो जो भी बच्चे चाहे इलेवन ट्वेल्थ जो भी बच्चे हैं आप उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए प्यारे बच्चों आप लोग को कहाँ जाना है, yodha Academy. जी हाँ प्यारे बच्चों, कहाँ जाना है, Yodha Academy application play store से डाउनलोड कर लेना है और वहां पे जाके प्यारे बच्चों रफ्तार बैच को ज्वाइन कर लीजिएगा। किसी भी तरह की आपको परेशानी होती है तो दिए गए नंबर पे कॉल करके आप पूछ सकते हैं प्यारे बच्चों, चाहे पेमेंट से रिलेटेड हो चाहे किसी से भी रिलेटेड हो, ठीक है। Yodha Academy एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप इंग्लिश के बैच को परचेज कर सकते हैं प्यारे बच्चों। साथ ही साथ ये जो आपकी क्लास हो रही है प्यारे बच्चों, ये आपको yodha Academy के एप्लीकेशन पे भी मिल जाएगी और साथ ही साथ इनके जो मटेरियल ये जो आप देख रहे हैं प्यारे बच्चों, ये सारे मटेरियल भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, ठीक है। अब पांच बजे के बाद गुड इवनिंग अंकल या गुड इवनिंग आंटी या गुड इवनिंग डियर, ठीक है। बेटे को भी हम डियर कह सकते हैं प्यार से और बेटी को भी प्यारे बच्चों डियर हम बुला सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और सेंटेंसेस को हम लोग देखते हैं, ठीक है। रात को विदाई के समय, विदाई समय मतलब कुछ शादी वाला नहीं, विदाई का मतलब हो गया प्यारे बच्चों कि जब हम किसी से मतलब that means अब विदाई ले रहे हैं कि ठीक है आप जाओ भाई सोने के लिए, हम भी जा रहे हैं क्या सोने के लिए, तो किसका इस्तेमाल करेंगे प्यारे बच्चों, जैसे कि शुभ रात्रि हम लोग बोलते हैं, ठीक है, तो वहां पे हम बोलेंगे गुड नाइट, रात को विदाई के समय, मतलब अब उससे हम चाहे आठ बज जाए, सात बज जाए, नौ बज जाए, दस बज जाए, अब उनसे मिलने की बात नहीं हो रही है, तो वहां पे हम बोलेंगे प्यारे बच्चों गुड नाइट, ठीक है, शुभ रात्रि, ठीक है, या स्वीट ड्रीम्स या डार्लिंग, है ना, इस्तेमाल कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा प्यारे बच्चों। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दिन में किसी भी समय, ठीक है, दिन में किसी भी समय अच्छा सर चलते हैं, तो ये हम बोल सकते हैं good day to you sir, good day to you sir, good day to you sir का इस्तेमाल हम कर सकते हैं प्यारे बच्चों, है ना। भेंट के समय किसी से हमारी क्या हो गई, मुलाकात हो गई, क्या हो गई, मुलाकात हो गई, ठीक है, आपसे मिलकर बहुत ही अच्छा लगा, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई, ठीक है, तो आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई, है ना, तो प्लीज्ड टू मीट you या नाइस टू मीट यू, है ना, नाइस टू मीट यू का भी इस्तेमाल हम कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों, किसी भी समय इनफॉर्मल ग्रीटिंग, मतलब किसी भी समय प्यारे बच्चों इनफॉर्मल। अभी इससे पहले जो हम लोग देख रहे थे ग्रीटिंग करने का तरीका, वो हमारा प्यारे बच्चों फॉर्मल था। फॉर्मल बोले तो नैतिक, मतलब जो वाकई में वाजिब होता है उस तरह की चीजों को जो फॉलो हम करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, फॉर्मल ग्रीटिंग कहते हैं। और अब हम लोग प्यारे बच्चों देखेंगे इनफॉर्मल, जैसे कि हम अपने दोस्तों के साथ कैसे ग्रीटिंग करेंगे। इनफॉर्मल मतलब क्या, कैजुअल, हम अपने दोस्तों के साथ या हमसे जो कम एज के हैं उनके साथ प्यारे बच्चों, जैसे अपने मित्रों व बराबरी के लोगों के साथ, है ना, हम किसका यूज करेंगे, हाय हेलो का। किसका यूज करेंगे, हाय हेलो का प्यारे बच्चों। जैसे हाय सिमी, है ना, हाय अंकुर, है ना, इस तरह से हम इस्तेमाल करेंगे अपने दोस्तों के साथ। यहाँ पे गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून ये सब बोलने की जरूरत नहीं है, ये इनफॉर्मल है प्यारे बच्चों। जैसे हेलो अंकल, तो ये बोलना उचित बिल्कुल भी नहीं है। ये प्यारे बच्चों क्या है हमारा इनफॉर्मल है। क्या है, इनफॉर्मल। हेलो अंकल ये कहना उचित नहीं होता है अपने से बड़ों को। हेलो निशी, ठीक है, ये भी कहना उचित नहीं है। हेलो खुशी, तो मतलब कहने का मतलब हाय हो गया और दूसरा वर्ड क्या हो गया प्यारे बच्चों, हेलो, ठीक है। ये हमारा फॉर्मल नहीं बल्कि ये इनफॉर्मल बिहेवियर को बताता है। इनफॉर्मल, ये क्या है प्यारे बच्चों, हमारा इनफॉर्मल है। नेक्स्ट यदि चीजों को हम देखें, ठीक है, हेलो मिसेज मेहरा, है ना, हेलो मिसेज मेहरा, ये भी इनफॉर्मल है प्यारे बच्चों, ठीक है, ये उचित नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ और चीज है प्यारे बच्चों, नोट याद रखना है, ध्यान रखना है। यदि संबंध बेतुक, बे, बेतकल्लुफी का है, है ना, बेतकल्लुफी का है, तो हेलो और हाय का, है ना, प्रयोग अपने से बड़ों के साथ भी किया जा सकता है। मतलब यदि संबंध बेतक, है ना, बे, बेतकल्लुफी, है ना, बेतकल्लुफी का मतलब हो गया, मतलब उससे अच्छा हमारा संबंध नहीं है, हम उसको नहीं चाहते हैं कि उसको हम क्या इज्जत दें, ठीक है, ये तो गलत बात है, ठीक है। तो आप वहां पे हाय हेलो से काम चला सकते हैं, ठीक है, कर सकते हैं। आगे प्यारे बच्चों, विदाई के समय किसी भी टाइम यदि हम बात करें, अच्छा चलते हैं बच्चों, तो good bye children, good bye, है ना, मतलब गुड बाय चलते हैं, ठीक है। उसी तरह से प्यारे बच्चों बाय बाय, है ना, अच्छा बाय बाय भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, गुड बाय चिल्ड्रन के साथ बाय बाय का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या हम फेयरवेल डियर भी कर सकते हैं। आप लोग देखते होंगे कि फेयरवेल पार्टी हम लोग रखते हैं, ठीक है, तो फेयरवेल का मतलब होता है विदाई समारोह। क्या होता है, विदाई समारोह, ठीक है प्यारे बच्चों। उसी तरह अच्छा फिर मिलेंगे, बाय, सी यू या सो लॉन्ग, है ना, बाय, दो बार बाय बाय बोलेंगे तो वो अलग चीज है, या फिर मिलेंगे, है ना, तो सी यू, है ना, हम बोल सकते हैं क्या, सी यू सून भी बोल सकते हैं, बहुत ही जल्द मिलेंगे, सी यू सून, ठीक है। इस तरह से हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। अब कुछ चीज है प्यारे बच्चों जो कि रिमेंबर योग्य है, आपको दिमाग में रखना है इन बातों को, बहुत ही बेहतरीन चीज है। जैसे ग्रैंड फादर को संक्षेप में ग्रैंड पा कहते हैं, ठीक है।
फादर के लिए संक्षेप में डैड या डैडी शब्द का भी प्रयोग किया जाता है। ग्रैंड मदर को संक्षेप में ग्रैंड माँ भी कह सकते हैं और मदर के लिए मॉम या मम्मी शब्द का भी प्रयोग किया जाता है। ठीक है प्यारे बच्चों, आगे और देखते हैं। चाचा चाचा, ताया, मामा, मौसा, फूफा सभी को अंकल कहा जाता है। इन सभी को हम क्या कहेंगे? अंकल से संबोधित कर सकते हैं। ठीक है, चाहे चचा हो, ताया हो, मामा हो, मौसा हो, फूफा हो, सभी को इंग्लिश में अंकल कहते हैं। चाची, ताई, मामी, मौसी, बुआ सभी को आंट या आंटी कहा जाता है। ठीक है, आंटी, आंट या आंटी या आंटी, ठीक है, इस तरह से हम कह सकते हैं। किसी भी पुरुष के लिए आदर सूचक शब्द जो होता है वो प्यारे बच्चों क्या होता है? सर। क्या होता है? यदि आप किसी को रिस्पेक्ट देना चाहते हैं तो आप उसे क्या कह के पुकारे? सर। क्या बोले? सर। सर, सर शब्द जो है ये आदर सूचक होते हैं। किसी भी महिला के लिए आदर सूचक शब्द क्या होता है? मैडम होता है। ठीक है, कोई शादीशुदा महिला, अब ये नहीं कि कोई अनमैरिड है ना, उनको कह दीजिएगा मैडम, ठीक है, तो वो भड़क जाएगी, है ना, तो उनके लिए हम किसका यूज करते हैं? मैडम का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट चीज हो, चचेरा, ममेरा, मसेरा, फुफेरा, भाई या बहन किसी के लिए भी, है ना, केवल हम क्या बोलेंगे? कजन बोलेंगे, ना कि कजन ब्रदर या कजन सिस्टर। याद रखें प्यारे बच्चों, लव मैरिज शादी किया है ये कभी नहीं होता है, केवल लव मैरिज। जब लव मैरिज आप कह ही रहे हैं तो शादी कहने की कोई जरूरत नहीं है। उसी तरह से यदि आप कजन कह रहे हैं तो उसमें ब्रदर या सिस्टर लगाने की कोई जरूरत नहीं है, रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है। कजन ब्रदर या कजन सिस्टर ये नहीं होता है, ये कहना गलत है। ठीक है, आगे प्यारे बच्चों, विवाहित महिला के नाम या उपनाम से पहले हम लोग क्या लगाते हैं? मिसेज लगाते हैं। और वो अविवाहित तथा अविवाहित महिला के लिए हम लोग किसका? मिस का प्रयोग करते हैं। ठीक है, आगे मिस का प्रयोग अविवाहित या विवाहित किसी भी स्त्री के नाम या उपनाम से पहले कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा प्यारे बच्चों। तो इसी के साथ प्यारे बच्चों मैं आपको फिर से वंस अगेन एक बार फिर से बोलूंगा कि वैसे बच्चे जो आपके आसपास, अ, इलेवेंथ या ट्वेल्थ की तैयारी करना चाहते हैं तो उनके लिए प्यारे बच्चों रफ्तार बैच है yodha Academy पे, और आप लोग जाइए प्ले स्टोर से yodha Academy एप्लीकेशन को क्या कीजिए प्यारे बच्चों, डाउनलोड कीजिए और डाउनलोड करके उस बैच को ज्वाइन कीजिए, है ना प्यारे बच्चों। पेमेंट के रिगार्डिंग के लिए, इसके लिए प्यारे बच्चों इस नंबर पे आप क्या कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। वैसे पेमेंट की बात करें प्यारे बच्चों तो four nine nine, four nine nine उसका पेमेंट है। उनके साथ प्यारे बच्चों आपको हिंदी क्या मिलती है, फ्री मिलती है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो love you all of you प्यारे बच्चों। आप लोग को आज का ये क्लास कैसा लगा नीचे जरूर कमेंट्स कीजिएगा प्यारे बच्चों, ठीक है, क्योंकि आपके कमेंट्स से ही मुझे बहुत ज्यादा क्या मिलता है, एनर्जी मिलता है प्यारे बच्चों। सो तब तक के लिए टेक केयर प्यारे बच्चों, जय हिंद, जय भारत।